नमस्कार दोस्तों, आज हमने आपके लिए तैयार करा है बहुत ही हेल्दी सा अचार और बहुत ही टेस्टी सा पानी वाली मिर्ची का अचार। तो इस तरह की हमें मोटी मिर्ची चाहिए अपने अचार के लिए। साथ ही हमने लिया है रॉक सॉल्ट और राई। राई को हम मिक्सी में एकदम बारीक पीस लेंगे। अब इस मिर्ची को हमें कट करना है। तो आप अपने मनचाहे आकार में से कट कर लीजिए। हमने इसे इस तरह से गोल गोल कट करा है, जिससे अगर इसमें कीड़ा भी होगा तो हमें दिख जाएगा। अक्सर मिर्ची में भी बहुत कीड़े आते हैं, तो इसे चेक करके हम कट कर लेंगे। और दोस्तों, अगर आप न्यू हैं मेरे चैनल पे, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो उसे भी कर लीजिए। तो तैयार है हमारी सारी मिर्ची कट हो चुकी है। अब हमें उबालना है पानी, तो एक कढ़ाई हम गर्म होने रख देते हैं और इसमें हम डाल देंगे दो ग्लास भर के पानी और पानी को अच्छा सा एक बॉईल आने देंगे। और इसका जो पानी होता है उसे भी आप अचार की तरह यूज़ कर सकते हैं। तो पानी में हमारा अच्छा सा उबाल आ चुका है। अब हम इसमें डाल देते हैं अपनी कट करी हुई मिर्च को। तो आप देखेंगे मिर्च का कलर एकदम हरा है अभी, और जैसे ही ये पाँच मिनट में बॉईल हो जाएगी तो इसका कलर हल्का सा पीला हो जाएगा। बस हमें उसे इतना ही पकाना है और लीड लगाकर हम इसे उबलने के लिए छोड़ देते हैं। मिर्च हमारी उबल चुकी है और इसका जो कलर था वो भी हल्का सा चेंज हो चुका है। तो पानी अभी गर्म है, अब हम इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो हमने इसे एकदम ठंडा कर लिया है। अब हम इसे अपने कांच के जार में स्टोर कर देते हैं। तो पानी के सहित हमें मिर्ची को कांच के जार में स्टोर करना है। तो पहले हम इसे हाफ फिल करेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे नमक। तो मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच चम्मच नमक और उसी के साथ डाल देती हूँ एक चम्मच भर के राई के दाने, जिसे हमने मिक्सी में बारीक पीस लिया था। वापस से हम इसमें मिर्ची डाल देंगे और साथ में इसका पानी भी हम इसमें डालेंगे और अच्छी तरह हम इसे चम्मच से प्रेस कर देंगे। तो देखिए पानी में मिर्ची हमारी डूबना चाहिए।
वापस से हम इसमें थोड़ा सा नमक और अपने राई डाल देते हैं। और लगभग दो दिन में हमारा यह अचार पूरी तरह से तैयार हो जाता है, बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसे ज़रूर तैयार करिएगा और ये रेसिपी आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों तैयार है हमारा पानी वाला मिर्ची का अचार। Thanks for watching.